Vasant Panchami और Vasant Panchami के दिन मैं आपको कुछ अपनी जो ज्ञान है उनके साथ आपको शेयर करना चाहता हूँ, ठीक ना। ये Vasant Panchami हिंदुओं के लिए ही नहीं, पूरे सभी समाज के लिए, हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, पारसी, यहूदी, जितने भी धर्म हैं, ठीक ना, सभी के लिए मैं सम्मान करते हुए आपको कुछ ज्ञान की बातें बताने आया हूँ। और साथ ही मैं दिखाऊंगा कि माँ सरस्वती में ये वीणा क्यों रखे हैं, ठीक ना। एक हाथ में वीणा है, दूसरे हाथ में किताब है, तो होना चाहिए कि एक हाथ में किताब है, दूसरे हाथ में कलम होना चाहिए, ठीक ना। लेकिन वीणा क्यों है, इसके पीछे क्या रीजन है और इनसे जुड़ी कुछ अच्छी बातें। तो देखिए, इन्होंने बताया कि तीन चीज़ें, तीन चीज़ें किसी की प्रतीक्षा नहीं करती। कौन कौन? समय। समय किसी का प्रतीक्षा नहीं करता, आप काम कीजिए या ना कीजिए, समय बीतेगा। दूसरा क्या? मृत्यु। मृत्यु किसी की प्रतीक्षा नहीं करती। और तीसरा ग्राहक, ठीक। तीन चीज़ें भाई भाई को दुश्मन बना देती हैं, लड़ने पे मजबूर कर देती हैं। कौन कौन? पहला है जर, दूसरा है जोरू यानी कि पत्नी, और तीसरी है जमीन यानी कि भूमि। भाई भाई जमीन के लिए लड़ जाते हैं, आपने देखा होगा। तीन चीजें याद रखना जरूरी है, क्या क्या सुनिए। पहला सच्चाई, दूसरा कर्तव्य और तीसरा मौत। तीन चीजें याद रखना जरूरी है, इन सभी को याद रखिएगा। तीन चीजें कोई दूसरा चुरा नहीं सकता आपसे। कौन कौन? पहला चीज अक्ल, आप में जो अक्ल है ना उसे कोई नहीं चुरा पाएगा, ठीक ना। दूसरा चरित्र, आपकी जो सद्गुण है वो कोई नहीं चुरा पाएगा। तीसरा आपका हुनर, आपके काम करने का तरीका आपसे कोई छीन नहीं पाएगा। तीन चीजें निकल कर वापस नहीं आती, जो एक बार निकल जाती है ना वो दोबारा नहीं आती। पहला तीन से निकला कमान, यानी कि जो जवान मुंह से निकल जाती है, जो बात आपके जवान से निकल जाती है, और शरीर से निकल गया प्राण कभी वापस लौट के नहीं आता। तीर से, धनुष से निकल गई तीर, ठीक ना, बात मुंह से निकल गई बात और शरीर से निकल गया प्राण, ये कभी लौट कर नहीं आते। तीन चीजें जीवन में एक बार मिलती हैं, कौन कौन? सुनिएगा, अभी मैं अंतिम में इतना अनमोल बात बताऊंगा ना जो आपके जीवन को काफी काफी बोल रहा हूँ कि एकदम चेंज करेगा। तीन चीजें जीवन में एक बार मिलती हैं, माँ, बाप और जवानी, ठीक ना। तीन चीजें पर्दे योग्य है, यानी कि इसे आसानी से आप नहीं जान सकते। पहला है धन, दूसरा है स्त्री और तीसरी है भोजन। तीन, इन तीनों का सम्मान करना चाहिए हमेशा, माता का, पिता का और गुरु का। आप माता पिता और गुरु का हमेशा सम्मान कीजिए। अब देखिए यहाँ पे माँ सरस्वती की प्रतिमा है, ठीक ना। इसे सरस्वती माता का मैं पर्यायवाची शब्द आपको बता देता हूँ। विद्यादायिनी, हंसवाहिनी, बिना पानी, ठीक ना, ये प्रमुख हैं। क्या है प्रमुख सरस्वती माँ के अन्य नाम? बिना पानी, हंसवाहिनी, विद्यादायिनी। तो विद्यार्थी को सरस्वती माँ की पूजा करते हैं, लेकिन ना एक जो सही विद्यार्थी होता है ना, पूजा के साथ साथ उनके गुणों को देखता है और उनकी दी हुई उपदेशों को सुनता है। मोटिव जो वे मूल वचन बोलते हैं उन्हें कहा जाता है। बौद्ध धर्म में भी दो प्रकार का था, हीनयान और महायान। आपको मालूम होगा महायान मूर्ति पूजा करते थे, लेकिन हीनयान के लोग गौतम बुद्ध जी की उपदेशों को मानते थे, उपदेश को, ठीक ना। तो देखिए यहाँ पे माँ सरस्वती के सामने एक क्या है, गिटार है। गिटार क्यों है भाई? इसका पीछे रीजन है। क्या रीजन है? चलिए मैं आपको कहानी सुनाता हूँ कि क्या हुआ। जब जर्मनी था तो जर्मनी में का राजा हुआ करता था हिटलर, और उस समय था हमारे आइंस्टीन जी। तो आइंस्टीन दूसरे धर्म के थे और हिटलर दूसरे धर्म के थे ना, अलग अलग धर्म के थे और यहूदी थे आइंस्टीन। तो आइंस्टीन हिटलर जो है ना यहूदियों से बहुत जलता था, इस कारण वह हिटलर मारने का दिया ऑर्डर कि चाहिए आप आइंस्टीन को मार के आइए, ठीक ना, मर्डर करने का। तब आइंस्टीन को पता चला कि मुझे हिटलर के सैनिक मारने आ रहे हैं, तब वह घर से भागा था। और बताइए एक सैनिक जो एक वैज्ञानिक है, आइंस्टीन तो वैज्ञानिक था, घर से भागेगा तो क्या लेके जाना चाहिए उसको? जरूरी कागजात, जरूरी जो खोज किए हैं वो सब लेके जाना चाहिए, अपने सर्टिफिकेट वगैरह, ठीक ना, सब पैक करके ले जाना चाहिए था। लेकिन वो भाग रहे थे तो क्या लेकर भागे? जब हिटलर की सेना उसके घर पे आई, ठीक ना, तब वो क्या लेके भाग रहे थे? वो लेके भाग रहे थे अपना वायलिन, जिससे ये म्यूजिक बता बजाया करते थे, ठीक ना, गाना सुना करते थे। क्यों? क्योंकि वो जानते थे कि हमारा दिमाग जो है ना म्यूजिक एकदम खोज करता है, विद्या में म्यूजिक का बहुत ही बड़ा रोल होता है। इसलिए माँ सरस्वती एक हाथ में पुस्तक ली है, ठीक ना, वेद पुराण महा जो बोलते हैं ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद, चारों वेद लिए हैं एक हाथ में, और दूसरे हाथ में क्या लिए हैं? वाय, ये वीणा, ठीक ना। क्यों? क्योंकि विद्यार्थी को संगीत से प्रिय होना चाहिए। संगीत हमारे दिमाग को शांति देता है। संगीत में सार सुर सात सुर होते हैं। सामवेद में यह बताया भी गया है कि संगीत की उत्पत्ति सामवेद से हुई है और उसका सभी गुणों को बताया गया है। माँ सरस्वती माँ ये सादे वस्त्र ही क्यों पहनते हैं, इसके पीछे भी रीजन है। क्या रीजन है? तो माँ सरस्वती सादे वस्त्र पहनते हैं क्योंकि इन्होंने कहा है सादा जीवन उच्च विचार, यही मानव जीवन का आधार है। सादा जीवन रहिए। जबकि आजकल के विद्यार्थी क्या करते हैं, जो लोग स्पेशली मूर्ति उठाते हैं, ठीक ना, मैं अपने जो लाइफ एक्सपीरियंस है उससे मैं बता रहा हूँ, एकदम इतना घटिया गाना लगाते हैं कि उन्होंने माँ सरस्वती की दी हुई संगीत का अपमान कर देते हैं। संगीत में सात सुर होते हैं और पता नहीं ये कौन सुर लगा देते हैं, भोजपुरी इतना डेंजर डेंजर गाना लगाते हैं जिससे आप अपने भाई बहन, अपनी माता के साथ नहीं सुन सकते, अपने भाई के साथ नहीं सुन सकते, अपने परिवार के किसी के सदस्य के भी साथ नहीं सुन सकते हैं। क्या आपको ये सब बातें गौर नहीं करनी चाहिए? गौर करनी चाहिए, तो गौर कीजिए, ठीक ना। आप केवल पूजा कर लेंगे मूर्ति का, इससे आप महान नहीं बन पाएंगे। आपको उनके आदर्शों को पालन करना होगा। क्या बोला? उनके आदर्श को पालन कीजिए। जी हाँ, फिर से मैं एक बार रिपीट करना चाहूँगा, आप उनके आदर्श को पालन कीजिए, यानी उनके आइडियल को मानिए, ठीक ना, ना कि पूजा। पूजा एक अलग बात है, एक अलग स्थान पे जरूरी है, लेकिन उनके आदर्श सबसे ज़रूरी है, उनके आदर्श का पालन कीजिए। वह खुद ही श्री कृष्ण जी गीता के उपदेश में कहा भी है कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, मुझे जो व्यक्ति दिल से चाहता है, हृदय से चाहता है, मैं उसी की आराधना सुनता हूँ, ना कि मुझे पूजा पाठ करने से। ठीक उसी प्रकार माँ सरस्वती के दिए हुए आइडियल को मानिए, ठीक ना, उनके आदर्शों को मानिए, ना कि पूजा। पूजा कीजिए, मैं ये नहीं कहता हूँ पूजा ना कीजिए, पूजा कीजिए, लोगों की सेवा कीजिए। आप ये जो बेहुदी प्रकार के गाना लगाते हैं ना, ठीक ना, उससे आप बच के रहिए। अगर आप एक सही मायने में विद्यार्थी हैं तो कभी ना कभी इस बातों पर गौर किए होंगे और करेंगे अभी भी। समय हो तो बात को निकाल के मेरे वीडियो को सुनिएगा, ठीक। मैं ये जो बातें बोल रहा हूँ पूरे हृदय से बोल रहा हूँ। तो आप सभी को Saraswati Puja की बहुत बहुत शुभकामनाएं। मांगिए माँ सरस्वती की, हे माँ मुझे ज्ञान देही, सद्बुद्धि देही, ज्ञान देही, सद्बुद्धि देही, विद्या देही, ठीक ना, और स्वास्थ्य देही, और हमेशा खुश रहूँ। बस ये पांच चीज़ें मांग लीजिएगा। धन्यवाद।
फ्रेंड्स, अगर आपको यह हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ अन्य दोस्तों तक शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी हृदय को मैं छू पाऊँ। धन्यवाद।